नमस्कार, मैं सुरेंद्र सोरेन। हमारे आज इस खास एपिसोड के, इस खास किस्से के किरदार हैं, नायक हैं किसान। किसान इस वक्त परेशान है क्योंकि खेतों में उनकी उपज पड़ी हुई है, ना उसे बाजार मिल रहा है, ना किसानों को उसकी कीमत मिल रही है। झारखंड में जो मजदूर है वही किसान है और जो किसान है वही मजदूर है। इसलिए क्योंकि यहाँ तीन तरह तीन महीने ही खेती के काम में लोग लगते हैं। यहाँ मुख्यतः धान की खेती होती है और उस धान की खेती के बाद वो मजदूर में कन्वर्ट हो जाते हैं, मजदूर बन जाते हैं। बारिश का मौसम आने वाला है, किसान इस असमंजस में हैं कि उनकी खेती इस बार कैसे होगी, अगर होगी तो क्या बेहतर होगी। जो फसल इस वक्त सब्जियों के रूप में जो राजधानी के आसपास के इलाके हैं, गांव हैं, वहां अच्छी तादाद में सब्जियां उपज की जाती है और इन सब्जियों से वो अपने लिए एक बढ़िया आय का साधन सृजित करते हैं, जिससे वो धान की खेती की तैयारी भी करते हैं और अपनी आमदनी भी। लेकिन इस वक्त वो परेशान है, इस विपदा की घड़ी में, इस विपदा के दौर में इस वक्त परेशान है कि क्या खेती उनके लिए उनकी जीविका का एक प्रमुख साधन हो पाएगा। ट्रैक्टर जो खेती के सामान है वो जंग खा रही है। महिलाएं पेड़ के नीचे बैठकर, एक तरफ पुरुष एक तरफ महिलाएं बैठ करके आपस में यह चिंता कर रही हैं कि आने वाला वक्त किसानों के लिए, मजदूरों के लिए, गांव के लिए कैसा होगा। तो आज हम किसानों पर फोकस करेंगे, किसानों से ही बात करेंगे, किसानों का ही हाल जानेंगे कि क्या किसान हमारे, जिन किसानों के लिए खास पैकेज की बात की गई, लगा कि फिर से एक बार बजट पेश हुआ है, छोटे मझोले उद्योग के लिए अलग पैकेज, किसानों के लिए अलग पैकेज, प्रवासी मजदूरों के लिए अलग पैकेज, लेकिन क्या इन पैकेजों से इनका पेट भरने वाला है, इनकी दर्द दूर होने वाली है, समझेंगे। खेतों में सब्जियां तैयार है, खेत भी जाएंगे, लेकिन उनके खेतों का हाल हम यहाँ महिलाओं से समझ लेते हैं, उन घर की गृहिणियों से जिनके हाथों ने मिट्टी में काम किए और अब दाम का इंतजार है। क्या है आपके बारे में?
हाँ है।
क्या है बारी में?
वो बोदी है, फिर कोहड़ा है, भिंडी है, फिर और तो उतना ही याद है।
हाँ, तो क्या क्या हुआ अभी आप उसको तोड़कर बेच रही हैं, बेच पा रही हैं?
बाजार ही नहीं लग रहा तो कहाँ से बेच पाएंगे।
हाँ,
खाली गांव में बाजार लग रहा है।
कितना कितना खर्च लगा था उस सबको खेतों में लगाने में?
खाली दो हज़ार इससे लगा है।
हाँ।
ज़्यादा नहीं लगाए हैं, इसलिए दो हज़ार इससे करीब लगा है हिसाब करने से। और लगेगा दवाई का खरीदने के लिए पैसा सब।
अच्छा। आपके खेत में क्या क्या लगा है?
हम तो बोदी और भिंडी तो आजकल लगाए।
हाँ।
हाँ।
क्या हाल है?
हाल आजकल नहीं हुआ, भिंडी नहीं जन्म हुआ, अब बोदी खाली बेचते हैं।
अच्छा।
हाँ।
आपका खेत का क्या हाल है? क्या क्या लगाए हैं और बाजार खुलने का इंतजार कर रहे हैं क्या?
हम भिंडी लगाए हैं, फूल होने शुरू हुआ है, थोड़ा सा बोदी लगाए हैं, फ्रेश बीन लगाए हैं, जो टमाटर थोड़ा सा है, प्याज लहसुन सबको कोड़े घर के लिए, वो तो बेचने लायक नहीं है। भिंडी लगाए हैं तो फूल हो रहा है, तो फल होने शुरू हुआ है।
तो क्या लग रहा है, उसका दाम मिलेगा?
लेकिन बाजारे नहीं है तो कहाँ बेचेंगे? हाँ, उधर ले जाते हैं तो उधर भी पुलिस सब हम लोग को पकड़ता है, यहाँ कहाँ कहाँ ले, ले आ रहा है बोल के। तो बाजार में अभी गांव में थोड़ा बहुत लगता है।
जी। और किनके किनका तैयार है फसल?
हम लोग का तैयार है।
हाँ, क्या तैयार है?
हाँ, कद्दू है, अभी तो न नहीं हुआ है। सोमवार मंगल से करेली निकलेगा, बोदी निकलेगा और फिर कद्दू है, बस उतरी ही है। अभी तो जोता है उसमें नहीं लगाए हैं, बरसात में लगाएंगे दो एकड़ ज़मीन में।
और धान की क्या तैयारी चल रही है?
धान तो अभी तो धान का तो जोताई कोड़ाई खेत सब नहीं हुआ है। तैयारी तो करेंगे, जो लगाएंगे, जो हम लोग नहीं लगाएंगे तो देहात का आदमी खाएंगे कहाँ से? और मिलता है चावल उवल तो आधा मिलता है, आधा नहीं मिलता है, तो फिर क्या करेंगे? खेती नहीं करेंगे तो कुछ बहुत। बीते साल भी पानी थोड़ा कमज़ोर किया तो उसमें फसल हम लोग को धान का नहीं उठाने सके, तो कुछ बहुत हुआ है अभी तो, फिर करेंगे खेती।
बढ़िया से बताइए, किनके क्या, किनके घर में क्या क्या कहानी है आपके किसानी की? क्या आपको?
हम लोग का बगीचा में मरचाई है और भिंडी है और थोड़ा मोड़ा लुआ है। हाँ, और कुछ नहीं है।
आप लोगों की तरफ इधर किनके खेतों में क्या पड़ा हुआ है?
कुछ नहीं है भैया, हम लोग का तो क्या करेंगे।
लोगों का नहीं है।
नहीं।
अच्छा, तो जिनके हैं यानी खेतों में इस वक्त सब्जियां लगी हुई है, तैयार हो रहे हैं, कुछ तैयार हैं, लेकिन बाजार नहीं है।
हम साधो उरांव के खेत जा रहे हैं, यानी उनके बगान में जा रहे हैं, जहां इन्होंने सब्जियां और तरबूज जैसे फल उगाए हैं। यह समझने की कोशिश करेंगे कि उन खेतों को देखते हुए कि इनके खेतों में क्या कितना धन उपजा है और कितना इन्हें आने वाला है। क्या क्या लगाए हैं फिलहाल? खेत तो चल ही रहे हैं।
हाँ, हम तीस डिसमिल तरबूज लगाए हैं, शुगर किंग का जो लंबा होता है वो वाला, और चालीस डिसमिल में खिचड़ी लगा दी है, मतलब तरह तरह का उसमें, कहीं खीरा है तो कहाँ करेला है तो कहीं कद्दू है।
हम्म, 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 हाँ,
कद्दू भी लगाए थे दो बेड में, लेकिन हमको बेचने से फुर्सत नहीं मिला।
हाँ,
तो वही दामाद सबको वो लोग को पहुंचा देते थे, वो लोग बिक्री करता था, तब कद्दू को बेचने सके हैं, नहीं तो नहीं सकते।
हाँ।
अभी तरबूज निकल रहा है, तरबूज को हम बेचने नहीं सक रहे हैं, बाजार नहीं लग रहा है, वो तो कहाँ से बेचेंगे।
कितना कितना अभी पड़ा हुआ होगा आपका वहाँ?
अभी मेरा तरबूज कम से कम एक टन से ऊपर होगा, लेकिन कम नहीं।
हाँ,
हाँ, और बर्बाद भी हो रहा है, नमी है, मल्चिंग नहीं बिछाने सके। अभी नमी है, बार बार बरसात कर रहा है तो नीचे से फफूंद जैसा होकर सड़ रहा है खेत पर।
हाँ, अच्छा, तो आ, और लगातार बारिश भी हो रही है, हर रोज रुक रुक कर बारिश हो रही है।
बारिश भी हो रही, रुक रुक के बारिश है।
यह ख्याल कब से आया, ये खेती का ख्याल, या खेती आप मतलब आपकी बहुत पहले से ही इस तरह की उन्नत खेती?
बहुत बहुत पहले से ही हम तो खेती करते हैं। मेरा दादू था, वो भी खेती बहुत अच्छा करता था। तो ये जो हम ड्रिप खेती 2015 में लायंस क्लब का संस्था जो है यहाँ पर, वो बताया कि यहाँ पांच आदमी को चुनते हैं, टपक सिस्टम में खेती करेगा, अच्छा पैदावार होगा, खाद बर्बाद नहीं होगा, पानी का बचत होगा। उस समय हम 2015 में भी तरबूज लगाए थे, केवल मात्र उसमें दो दो हज़ार रुपया हम लोग को लिया गया था कि ये लोग कि कुछ लागत लगाएंगे तो कुछ समझ पाएगा कि हम इसमें लगाए हैं कुछ, हाँ फ्री में नहीं रहे कि हाँ कुछ इसमें पूंजी लगाए हैं, करते हैं, ध्यान देगा कह के लिया था शायद।
हाँ, हाँ, जब तक कुछ लगेगा नहीं, कोई मतलब कुछ, हाँ,
हम उस बार भी अच्छा तरबूज उगाए थे और बीडीओ साहब भी आया था मेरा प्लॉट, मेरा अंगना में खाना भी खाया, चटाई बढ़िया बढ़िया लाल साग, आम का चटनी, कटहल का सब्जी, दाल भात खा के फिर और
हाँ, अच्छा, हाँ, हाँ, चलिए चलते हैं, चलते चलते समय भी कटेगा और हम आपसे बात भी करते चलेंगे।
पाँच रुपया चार रुपया करके बिके थे, लेकिन वो लायंस क्लब वाला सब आया और बारह रुपया का रेट से छब्बीस सौ रुपया का खरीद के वो लोग ले गया।
हाँ, ले गया, अच्छा,
और सब बैठ के मेरा आंगन में खाना उना भी खाए, बीडीओ साहब भी खाए।
हाँ, आ, तो आ, पिछले साल का कैसा हाल था, पिछले साल का बाजार कैसा था? और
पिछले साल हम कुछ खेती नहीं किए थे, तीन चार तीन साल मतलब हम सब्जी वाला खेती है नहीं, बीमार थे तो कुछ खेती नहीं किए थे, केवल धान का खेती हुआ था।
हाँ। अच्छा। हाँ।
अभी इस बार हम फिर लायंस क्लब को पकड़े, लायंस क्लब को सॉरी ड्रिप कंपनी को, लायंस क्लब नेटाफिम कंपनी को सर्वे कराया, फिर सत्तर डिसमिल मेरा ड्रिप लगा है।
अच्छा।
और जो मटेरियल था पुराना पंद्रह का, उसको में भी हम दस डिसमिल करीब बढ़ा दिए।
अच्छा।
उधर गेहूं लगाए थे, अभी वो लोग मिर्चा लगाए हैं फिलहाल।
यार इस गांव में एक चीज बड़ा अच्छा देखने को मिल रहा है कि लोग बड़ी उन्नत खेती कर रहे हैं और जिनसे आमदनी आ सकती है सब्जियों की खेती यहाँ बड़ी अच्छी हो रही है।
हम्म, हाँ अच्छी होती है।
क्या ये प्रेरणा कहाँ से मिली गांव वालों को?
ये जो यहाँ पर ड्रिप का तो सीधे एक संस्था है अम्मा जी का, उनके द्वारा लायंस क्लब का भार्गव जी एक आता है, उन्होंने बताया कि हम लोग के थ्रू से यहाँ टपक सिस्टम वाला खेती करवाएंगे, उससे बचत होगा पानी का, खाद का, और मेहनत कम पर अधिक उपज होगा कह के उन्होंने बताया।
हाँ। अच्छा।
तो फिर इस बार हम तो करबे किए और लोग को भी बोले कि चलिए भाई ड्रिप में खेती करो, घास आपको निकौनी से बचत होगा, ढेला फोड़ने से बचत होगा, पानी का बचत होगा, खाद का बचत होगा।
वही मैं देख रहा हूँ आसपास के इलाकों में कि लोगों ने बड़ी अच्छी यहाँ तैयारी कर रखी है। अब हम शायद आपके
हाँ, अब हम मेरा प्लॉट पर
हाँ, अब जैसे जैसे हरियाली नजर आ रही है, हम पहुंच रहे हैं साधु उरांव जी के उन खेतों में जहां इस वक्त इनकी आंखें भी गड़ी है और इनका धन भी गड़ा है, क्योंकि वहां जो उपजा है तरबूज या सब्जियां, उससे इन्हें आने वाले वक्त में धन भी आएगा। और फिलहाल लॉकडाउन में इनकी सब्जियों की कीमत लॉक पड़ी है। ये सब खराब हो रहा है ना
जी।
कितना अभी आपका स्टॉक में यानी यानी खेत में ही कितना तरबूज होगा?
अभी एक टन हो जाएगा, एक टन हो जाएगा, उससे भी ओवर होगा लेकिन कमती नहीं होगा।
एक टन हो
हम्म।
जाएगा। एक टन यानी सौ किलो।
हाँ, सौ किलो नहीं, सौ किलो का तो एक क्विंटल होता है।
क्विंटल होता है, क्विंटल होता है।
हाँ, अभी मेरा कम से कम दस क्विंटल निकलेगा।
हाँ, ये अगर हम मोटे तौर पर इसको आ, समझ ले तो कितना पैसा इनसे निकले, इससे निकलेगा?
वो तो अगर रेट मिलेगा, बाजार पकड़ाएगा तो निकलेगा। इसमें तो हम सोचे थे कि इस बार हम पचास साठ हजार कमाएंगे, कम से कम पचास साठ हजार कमाएंगे।
लेकिन आ, अच्छा, इसमें कितनी पूंजी लगी आपकी?
पूंजी तो इस बार हमको करीब करीब इसमें लगा है, गोबर लिए पाँच ट्रैक्टर, उसमें हमको पचपन सौ लगा। फिर बीजा लगाए उसमें साढ़े पंद्रह सौ लगा, खाद का अलग लगा। तो हिसाब रिकॉर्ड हम नहीं रखे हैं, लेकिन खर्चा हुआ कम से कम मेरा बीस बाईस हज़ार रुपया।
अच्छा, क्या लगता है वो आपका जो खर्चा है, जो इन्वेस्टमेंट है एक तरह से, वो इन्वेस्टमेंट लौटेगा कि नहीं?
इस बार का रेट से और लॉकडाउन से तो हमको लगता है कि नहीं लूटेगा, जितना खर्चा किए हैं हम वो नहीं लूटेगा।
तो इस तरह आपके गांव में कितने लोग, कितने किसानों को इस वक्त नुकसान होने का अंदाजा है?
जो भी इस बार ड्रिप में खेती किया है, टपक सिस्टम से, चाहे खुला में किया है, सबका ही लॉस है। मौसम इस साल साथ नहीं दिया, बार बार बारिश आ रहा है। ये टमाटर भी खुला में लगाया है वो भी सड़ रहा है, ड्रिप में लगा है वो भी सड़ रहा है। वहाँ पर लगा था टमाटर बरसात वाला, पूरा एकदम नीचे से गल गल के सड़ सड़ के खराब हो गया।
तो अब धान की खेती के लिए आप लोगों के अंदर उत्साह बची हुई है कि नहीं?
धान को तो करना ही है, हम लोग धान का खेती नहीं करेंगे तो खाएंगे क्या?
वो तो प्रमुख फसल है।
हाँ, प्रमुख फसल है, धान का तो करबे करेंगे।
तो थोड़े उदास हैं, यह आवाज और अंदाज से पता चलता है, लेकिन धान की तैयारी ये जरूर करेंगे साधु उरांव जी। इन तरबूजों को देखकर आपके मुंह में पानी आए या ना आए, लेकिन आपके आंखों में जरूर पानी आ जाएगा जब आप इन तरबूजों के किस्से सुनेंगे। जी हाँ, खेतों में हर तरफ तरबूज की खेती पड़ी हुई है और इस गर्मी के सीजन में लोग शायद अपने घरों में इसके आने का, खाने का इंतजार कर रहे हों और किसान भी इसका इंतजार कर रहे हैं कि कोई खरीदार आए, इन चीज़ों को खरीद कर ले जाए, क्योंकि इसमें इनकी मेहनत बसती है, इनकी कमाई रहती है। हमारे साथ हैं पूर्व मुखिया हैं शिवचरण जी, जो इन खेतों के मालिक हैं और इस पूरे इलाके को इन्होंने खेती की प्रेरणा दी। आज खुद टूटे हुए हैं, थके हुए हैं, क्योंकि इनकी इस बार की फसल की कमाई आती नजर नहीं आ रही है। कितनी खेती लगाई है आपने?
अभी तो मैं लगभग दो एकड़ में तरबूज का खेती, पचास डिसमिल सेम, मिर्चा, करेला, लगभग अभी तक तीन एकड़ लगभग में खेती लग चुका है और अभी और दो तीन एकड़ खेती लगाना बाकी है।
मतलब आगे की तैयारी जो बका-, बाकी है उस बाकी को भी पूरा करेंगे या इस बार छोड़ देंगे?
जैसे अभी जैसे corona का प्रकोप है, अपने आप में साहस ही नहीं हो पा रहा है कि मैं अगला खेती करूँ। हो सके इस बार जैसे अभी लगभग पचास साठ हज़ार का नुकसान, कितने बोले तभी तरबूज दो रुपया, तीन रुपया, चार रुपया लोग मांगते हैं तो उसमें किसान कोई पुसाई नहीं पड़ता है। कि मेरा लागत इसमें सत्तर से अस्सी हज़ार लगभग लगा है। सो गोबर खाद हुआ, labour हुआ, तीन महीना का मेहनत आना सारा पानी में है। क्योंकि आंकड़ा लगाया तो पच्चीस से तीस हज़ार से ज़्यादा तरबूज की खेती से आने वाला नहीं है, बल्कि इसी में लागत मेरा सत्तर अस्सी हज़ार रुपये लग गया था।
आपके इस खेती के लिए आपने कितना ऋण लिया है, लोन लिया, लोन भी लिया है?
मैंने केनरा बैंक से सत्तर हज़ार कर्ज लिया है,
जी, अभी चुकाना शुरू नहीं किया होगा
अभी तक से चुकाना शुरू नहीं किया है।
क्योंकि ये बाजार में बिकता तब फिर आप कर्ज हाँ। लौटाने की स्थिति में होते या लौटाना शुरू करते। क्या हालत है आसपास के इलाकों की? आप चूंकि मुखिया भी रह चुके हैं तो आपके पास हर तरह के दुख दर्द लोग लेकर पहुंचते होंगे किसानों के।
जैसे हम लोग अपने किसान भाई लगभग एक संगठन बनाए हुए हैं, किस प्रकार खेती करना है, तो लगभग हम लोग चालीस किसान हैं। हर कोई का वही स्थिति है। बहुत सारा हमसे भी जो कमज़ोर किसान है वो तब नहीं के बराबर खेती कर पाएगा, क्योंकि उसके पास अब पूंजी ही ख़त्म हो गया। क्या है कि करेला भी ले जाते हैं तो दस रुपया खुदरा बिकता है, बल्कि हम लोग उम्मीद कर रहे थे कि करेला कम से कम जमा बीस रुपया पंद्रह रुपया मिले, वही उम्मीद कर रहे थे, वो भी नहीं हो पाया। तो लगभग सारा किसान का वही स्थिति है क्षेत्र का।
क्या चाहेंगे इस स्थिति में, इस दौर में आप क्या उम्मीद करेंगे सरकार से या उन अपने विभाग से, कृषि विभाग से, कि वो किस तरह आप लोगों की हिम्मत को बचाए रखे?
देखिए, ये तो पर प्राकृतिक आपदा है और किसी ने नहीं देखा था। जुआ तो सब खेले, पर सबसे ज़्यादा नुकसान तो किसान को ही झेलना पड़ा। हम भी सोचे थे कि खेती करके अपना देश का सहयोग करे, पहुँचाए। अब हम भी सरकार से यही उम्मीद करना चाहते हैं कि सरकार भी हमें जो ऋण है और खेती करने का जो हौसला है, मार्केटिंग व्यवस्था हो, निर्धारित होना चाहिए कि जैसे हम खेती कर रहे हैं तो कम से कम कच्चा सब्जी का रेट दस से पंद्रह रुपया के बीच होना ही चाहिए और उसका व्यवस्था करे गवर्नमेंट। और जिससे अभी जो नुकसान हो ना नुकसान हो, अगले वर्ष से निश्चित दर पे जैसे अधिकारी भी डिपोट करके, जैसे बाहर से लॉकडाउन के माध्यम से बाहर से जो हम लोग का labour लोग थे, प्रवासी मजदूर थे, उनको लाने के लिए अधिकारी डिपोट किया गया। तो आज हम भी जूझ रहे हैं, हमको भी आवश्यकता है अधिकारी का, ताकि मेरा सब्जी यहाँ से बाहर भी जा सके, चाहे जिसके पास नहीं पहुँच रहा उसको पहुँचना चाहिए। जब खेती कर रहे हैं तो हम यही उम्मीद करेंगे कि सरकार हम लोग को ये व्यवस्था दे।
एक, एक बात मेरे जहन में आती है शिवचरण जी, ये उरांव और मुंडा का क्षेत्र है और मैंने पहली बार इतनी उन्नत तरीके से आदिवासी किसानों को इस तरह की खेती करते हुए देखा। ये ये ख्याल, ये विचार आप लोगों के मन में आया कहाँ से और अब अब ये ख्याल कहीं चला ना जाए?
देखिए, साफ सन है कि हम लोग का जो नज़दीकी शहरी क्षेत्र है, सभी लोग आज ज़मीन बे, बेच करके बेघर होते जा रहे हैं। सब लोग ऐश मौज का ज़िंदगी जी रहे हैं, बल्कि खेती से हम लोग क्या फ़ायदा उसके बारे में लोग नहीं जान रहे थे। अब हम लोग जानने लगे हैं कि यही मिट्टी मेरा अस्तित्व है, मेरा जीना खाना है, तो इसे ही लड़ना है। कह के हम लोग भी जब मैं मुखिया था उसके बाद से लगातार कृषि कार्य में सबको आगे आने के लिए प्रेरित कर रहा हूँ।
प्रेरित किया।
और बहुत सारा अभी लगभग हमारे इस एरिया में लगभग पचास साठ किसान इसी विधि से खेती कर रहे हैं। और लगभग जब लॉकडाउन नहीं था तब बड़ी खुशी और बहुत कोई आगे निकलने का भी जगह बना लिए हैं, जैसे अपना हाँ कंपटीशन हो,
आपस में बड़ा बढ़िया कंपटीशन होता होगा कि आज आपने 20 केजी उगा लिया तो मैं 25 उगाऊंगा।
हाँ हाँ कंपटीशन। और आज हम दो एकड़ में कर रहे हैं तो आए वाला दिन हम पच्चीस एकड़ में करेंगे, क्या है कि हम लोग की ज़मीन का अभाव नहीं रहता है। इसी के लिए सब होड़ में लगे थे कि इस बार आंकड़ा लगाए थे कि तरबूज से कम से कम अढ़ाई से तीन लाख निकले, तो अभी पाँच एकड़ में कर रहे हैं तो सात से दस एकड़ तक पहुँचे उस उम्मीद था, पर अब सब पानी फिर गया।
पानी फिर गया और पानी भी लगातार यानी बारिश भी इस मौसम में हो रहा है।
बारिश ओलावृष्टि उसके टेम्परेचर।
इन आदिवासियों ने ने अपनी मिट्टी की कीमत जानी, लेकिन अब इनकी उपज की, फसल की कीमत नहीं मिल रही है। शिवचरण के पिता हैं, जाहिर है इन्होंने भी मार्गदर्शन दिया होगा और इन, इन्होंने भी गांव के लिए काफी कुछ किया होगा। इस वक्त गांव के किसानों की क्या हालत दिख रहे हैं आप, क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम गोपाल कच्छप हुआ, ग्राम देवगाई और सुपुत्र जी। किसान का हालत मैं आज से 20 30 50 साल पहले जो देख रहा था, उस स्थिति से करने के लिए किसान और आगे बढ़ रहा है और इधर से पैसा इधर से लोन लेके लोग आगे करने का कोशिश कर रहा है। बनिस्बत जब इसको कर रहे हैं तो जिस प्रकार ये लोग लागत लगा रहा है उस अनुसार से इनको अपना जो इनकम होता है वो हो नहीं पा रहा है।
ये ये हाल सिर्फ इस साल का है या इससे पहले भी ऐसा होता आया है?
ये हाल इस समय अधिक इसलिए हो रहा है कि इस समय हम लोग का लॉकडाउन है और इसके पहले जो हो रहे थे तो गाँव बाजार का जो बीच में जो बिचौलिया होते हैं हम लोग ले जाते हैं, पर हमारा खेतिहर यहाँ मजदूर ले जाता है खेत से तोड़ के, तो जब रांची शहर या कहीं गोदाम में पहुंचता है तो वहाँ पर बिचौलिया रहता है और उस बिचौलिया के माध्यम से यहाँ पर जो हम दस बेचना है उसको हमको पाँचे में लेके फिर वो लोग आगे करता है। तो उसमें उस समय भी इस प्रकार का स्थिति
खेत आपके, मेहनत आपका, इन्वेस्टमेंट आपका, आपको आया दस रुपया और बिचौलिया सिर्फ बेच रहा है, वो द, वो दस रुपया वो कमा रहा
इधर उधर करने में उनको कमा रहा है। तो उस समय भी स्थिति यही थी और इन साल का स्थिति तो वही है कि corona के चलते हम लोग लोकल मार्केट में भी बच्चा लोग इसको बेच नहीं पाया और उसके हौसला, उनका बुलंद हौसला, ये हौसला उन लोग को हम लोग दिए हैं प्रेरित, इसलिए कि जब इन्होंने पढ़ लिख के कहीं इन लोगों का कोई व्यवस्था नहीं हो पाया तो अंतिम एक किसान का या गरीब किसान का तो अंतिम एक ज़मीन ही होता है, तो उस ज़मीन में कैसे किया जाता है, जैसे उस लड़का को मुखिया जी का पहले पूछे कि इसका दिमाग आप लोगों को कैसे आया, तो ऐसे ही रांची जो कौन सा क्लब है, लायंस क्लब, लायंस क्लब ने इधर आए थे देखते देखते, तो उन्होंने हम लोग को बोला कि आप लोग को इस ज़मीन में इस प्रकार का कीजिए।
लायंस क्लब।
तो सबसे पहले आज से आठ साल पहले उन्होंने हम लोग को करीब तीस चालीस डिसमिल में उसको खेती करने के लिए हर सुविधा दिया, मतलब टोटल सुविधा वो दिया। तो उस सुविधा में दिया और हम लोग किए तो देखे कि तो बहुत अधिक उपज भी है और उसके बाद बाजार भी उसका तुरंत मिल गया, वही लोग खुद ले गए, तो उनको पैसा भी हम लोग कुछ आया बढ़िया। तो इसको देखने के बाद हम लोग और लोगों को बोले कि भाई इस, इस प्रकार का खेती अगर किया जाए तो उसमें हम लोग को जैसे ये खेत है, इसमें एक बार जब हम लोग बेड तैयार किए तो तीन बार हम लोग इसको आराम से खेती करेंगे तो हम लोग को उसके बाद लागत कम आएगी, पैसा बेसी होगा, ऐसे करके सबको प्रेरित किए। तो आज कुछ ऐसा लगता है जो प्रेरित करने वाला का मन में कि इसने उन लोग को एक वायदा किया था लेकिन धोखा दे दिया, ऐसा खुद हमको महसूस होता है। इसलिए महसूस होता है कि इसने हम लोग को बताया ऐसा खेती करो, ऐसा खेती करो, लगा दिया एक लाख रुपया, अब तो हम लोग को पचासों नहीं मिल रहा है। तो ये श्रेय किसको दे रहा है लोग, जिसने इनको प्रेरित किया। तो इस प्रकार का अगर स्थिति पैदा होगी तो जो भी किसान को प्रेरित करेगा, उनको अगुवाई करेगा, उनको लोन देगा, तो उन लोग का वही जिम्मेदारी हो कि भाई इन लोग इनको ठग रहा है, इनको मार रहा है, यही मतलब एक संदेश और नतीजा आएगा।
नतीजा
तो इसलिए आपके माध्यम से
अच्छा, सरकार की सरकार के लिए इस वक्त क्या भूमिका आप तय करेंगे?
सरकार से हमारा निवेदन यही है कि जिस प्रकार के उस जिस प्रकार से उसने अपना एजेंडा रखता है किसानों के लिए और जो भी उनको देने के लिए उसने उसमें तय करती है, उन सब चीज़ को देने के बाद बैंक से जो उनको लोन देता है तो लोन का जो परसेंटेज जो इंटरेस्ट लगता है उनको भी कम रेट होना चाहिए। और लोन देने के बाद गवर्नमेंट का जो खेती से संबंधित रिलेटेड अधिकारी हैं, उन अधिकारियों को टेक ओवर बीच बीच में उनको करना है, फिर उनको बाजार देना है, जैसे कि पूर्व मुखिया ने आपको बता दिया, बाजार देना है। उसका एक ही शब्द कहूँगा कि इनको जब आप पैदा कर दिए, दे दिए, तो उनका आगे भी बढ़ने के बाद वो कहाँ जाएगा, उनका भी दोनों मेल करके रास्ता निकालना चाहिए।
यानी यानी किसान और बाजार दोनों के बीच में मध्यस्थता वो
बाजार मध्यस्थता सरकारी आदमी को करना चाहिए, ये नहीं कि बीच का कोई थर्ड पर्सन। अच्छा,
तभी मिनिमम सपोर्टिंग प्राइस भी मिल पाए।
मिल पाएगा। और दूसरी बात है, गवर्नमेंट खेती के लिए कहती है तो उस खेती में जैसे हम लोग को पानी चाहिए, पानी का सुविधा किसी को है किसी को नहीं है। अभी फिलहाल चेक डैम वगैरह इधर उधर बना रही, तो चेक डैम जगह से यहाँ से हर गांव का क्षेत्र में हर जमीन पर पानी पहुंचना चाहिए। इस सुविधा सबको जमीनी स्तर पर सरकार को आके करनी चाहिए या देखना चाहिए।
बिल्कुल जमीन पर काम होना चाहिए। शिवचरण जी की पत्नी है, तरबूज लेकर के खेत से जा रही हैं, कहाँ ले जा रहे हैं?
अभी तो तरबूज हम खेती किए हैं, लेकिन यह भी लॉकडाउन के वजह से हमारा ये तरबूज खे, का खेती कहीं बाज़ार ले नहीं पा रहे हैं, इसका बिक्री नहीं हो रहा। बिक्री भी हो रहा है तो बहुत सस्ता में, दो रुपया तीन रुपया किलो। हम लोग तो इसको उम्मीद दस से पंद्रह के जी रुपया के जी बिकेगा ये सोच के हम लोग लगाए थे। और हम लोग इस तरबूज खेती को लेकर हमारे परिवार में है। अभी लॉकडाउन के वजह से सारा परिवार हम लोग खेती बाड़ी में ही आश्रित रहते हैं। खेती बाड़ी के अलावा हमारा कोई आय नहीं है दूसरा।
कितने परिवार में कितने सदस्य हैं?
हम लोग परिवार में ग्यारह सदस्य हैं।
और इसी खेती से ही सबका जुड़ाव है।
हाँ, सारा चीज़ इसी से है, पढ़ाई लिखाई बच्चों का।
क्या लगता है कि किसान, किसान की हिम्मत टूट रही है?
अभी तो हम लोग का इस लॉकडाउन के वजह से ऐसा लगता है जैसे कि अगला खेती हम लोग और कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। हम लोग को बहुत चिंता हो रहा है आगे, आगे का खेती के लिए और अपना पालन पोषण के लिए।
आपकी चिंता जायज़ है क्योंकि ये हालात बता रही है, हालत देखकर कुछ ऐसा ही लग रहा है। किसान है, सरकार के कई वादे, कई नारे और कई पैकेज इनके लिए छोड़े जाते हैं, दिए जाते हैं, किसानों तक नहीं पहुंचते हैं। इनके पास ज़मीन है, हिम्मत है, ताकत है, पर अर्थव्यवस्था, आर्थिक स्थिति इनकी सपोर्ट में नहीं रहती है। फिर से मानसून की तारीख करीब आ रही है, फिर से किसान खेतों में जाने की तैयारी कर रहे हैं। अगर किसानों की हिम्मत यूं ही टूट गई तो शायद वो खेतों से मुंह मोड़ ले, और खेतों से अगर वो मुंह मोड़ लेंगे तो corona के बाद आने वाले वर्षों में कहीं ऐसा ना हो कि देश को खाद्य संकट से भी जूझना पड़े। सहयोगी प्रदीप के साथ सुरेंद्र सोरेन, नमस्कार।